मायासरोवर पार्ट फोर। कहानी सुनने के बाद लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना न भूलिए। सेनापति का पुत्र मंगलवर्मा खड्ग विद्या तथा धनुर्विद्या में प्रवीण जरूर था, मगर एक साथ दो भाग उसके ओर बढ़ते देख वह डर गया। उसने दो कदम पीछे हटाए, उछलकर चार दीवार पर लांघ कर अपनी रक्षा करने के लिए कोई उपाय ढूंढने के हेतु उसने सिर उठाकर देखा। भाग का रौद्र रूप देख सभी लोग डर गए। मंगलवर्मा डर के मारे थर थर कांप उठा। चार दीवार के ऊपर खड़े जयशील ने सोचा कि मंगलवर्मा डर गया है और इस भय की वजह से शायद वह अपनी आत्मरक्षा के लिए भी तलवार का उपयोग न कर सकेगा। इसलिए उसने चिल्लाकर कहा, मंगलवर्मा डरो मत। तुम्हारे हाथ में जो तलवार है वह अपूर्व शक्तियां रखती है। एक एक प्रहार से एक एक भाग का वध कर डालो। यह चेतावनी पाकर मंगलवर्मा के मन में हिम्मत बंध गई, क्योंकि उसके हाथ में अपूर्व शक्तियां वाली तलवार है। यह सूचना देने वाला व्यक्ति स्वयं जयशील है। फिर भी उसके मन में एक संदेह पैदा हुआ कि अगर उस तलवार में ऐसी महत्वपूर्ण शक्तियां न हो तो। मंगलवर्मा के मन में इस संदेह के पैदा होते ही उसका हाथ कांप उठा। तभी एक बाघ ने उस पर झपटकर अपने पंजे का प्रहार किया मंगलवर्मा की भुजा पर। चोट खाकर मंगलवर्मा जोर से चीख उठा। वह अपनी मौत निकट आई जाकर जानकर साहसपूर्वक तलवार बाघ की छाती में घुसेड़ने को हुआ, मगर तभी देखते देखते उसके कांपने वाले हाथ में से तलवार फिसलकर नीचे गिर गई। उस दृश्य को देख राजा कनकाक्ष तथा मंत्री भी भयभीत हो उठे। दोनों बाघ चार पांच कदम पीछे हटकर मंगलवर्मा पर आक्रमण करने के लिए अपने पंजे से जमीन को कुरेदने लगे। मंगलवर्मा ने चार दीवार से सटकर खड़े हो अपने आंखें बंद कर ली। हे वीर युवक जयशील, सिद्ध साधक चिल्ला उठा। इतने में जयशील ने ऊपर से बिजली की भांति बाघों के सामने कूद पड़ा। अपने सामने गिरी किसी आकृति को पहचान न सकने की हालत में दोनों बाघ सहज भय के मारे दूसरी ओर दौड़ पड़े। यह मौका पाकर जयशील ने नीचे गिरी तलवार को चट से अपने हाथ में ले लिया। राजा कनकाक्ष चकित हो मंत्री की ओर देखते हुए बोला, महामंत्री, इस युवक की कैसी हिम्मत है।
इसकी सहायता हमें प्राप्त हो जाए तो युवराज तथा युवरानी को हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। महाराज, पहले इस युवक को प्राणों के साथ बाहर आने दीजिए, तब हम और बातें पर विचार कर सकते हैं। लगता है कि अब की बार दोनों भाग उस पर हमला करने वाले हैं, मंत्री धर्ममित्र ने कहा। इतने में एक बाघ उत्तेजित हो गरजते हुए जयशील पर कूद पड़ा। बाघ दो फुट की दूरी पर ही थी, तभी जयशील ने तलवार खींचकर उसके सिर पर बिजली की तेजी से प्रहार किया। चोट खाकर बाघ का सिर चकरा गया। वह नीचे गिरने को हुआ, तभी संभलकर भयंकर रूप से गरज उठा और जयशील पर आक्रमण करने को अपनी पिछली टांगों पर उठ खड़ा हुआ। इस बार जयशील ने एक कदम आगे बढ़कर बाघ की छाती में सारी ताकत लगाकर तलवार घुसेड़ दी। इस घटना के कुछ ही क्षण में नीचे गिरकर छटपटाने वाले अपने साथी बाघ को देखते हुए दूसरा बाघ सर झुकाए एक पलटी मारकर अपनी ओर तलवार लिए बढ़ने वाले जयशील को देख एक एक कदम पीछे हटते हुए तीर की भांति खुले पिंजड़े में जा घुसा। इस पर राजा कनकाक्ष के साथ सभी लोग ऊपर से हर्षध्वनि करने लगे। तब जाकर मंगलवर्मा ने अपनी आंखें खोलकर देखा। उसने मृत्यु बाघ तथा पिंजड़े में जाकर क्रोध के मारे गरजने वाले बाघ की ओर देखकर कहा, महाराज, यह बात सच है कि इस तलवार में अपूर्व शक्तियां हैं, मगर दुर्भाग्य से यह तलवार मेरे हाथ से फिसलकर नीचे गिर पड़ी, इसलिए मैं उसकी शक्तियों का निर्णय नहीं कर पाया, वरन मैं अपने साहस का परिचय देता। जयशील ने यह काम किया है। वाह मंगलवर्मा, तुमने खूब कहा। तुम किस्मतवार हो, तुम्हारी भुजा पर शायद हल्की चोट आई है, इसलिए तुम्हें जान का कोई डर नहीं है। मंत्री धर्ममित्र ने व्यंग्यपूर्ण शब्दों में कहा। मैंने पहले ही बताया था कि महाकाल ने जयशील को आशीर्वाद देकर वह तलवार प्रदान की है। उस तलवार के द्वारा जयशील इस खूंखार बाघों को ही क्या, सारी दुनिया को ही जीत सकता है, सिद्ध साधक ने परमानंदित हो कहा। मगर ऐसी शक्तियां रखने वाली तलवार मंगलवर्मा के हाथ में रखते एक बाघ को भी मार नहीं सकी, राजा ने खींचकर कहा। इतने में मंत्री धर्ममित्र ने झुककर अपना हाथ फैलाया और जयशील से कहा, जयशील, तुम ऊपर आ जाओ। तुमने न केवल अपने साहस का परिचय दिया, अपितु हमारे सेनापति के पुत्र के प्राणों की भी रक्षा की।
राजा कनकाक्ष तथा मंत्री धर्ममित्र ने हाथ पकड़कर जयशील चहर दीवार के ऊपर आ पहुंचा। मंत्री तथा राजा ने उसका कंधा थपथपाकर उसकी वीरता की प्रशंसा की। सिद्ध साधक ने उसके हाथ प्रेम से आलिंगन करके कहा, जयशील, तुम असाधारण वीर हो। तुम मेरे लिए महाकाल को। सिद्ध साधक, राजमहल में जाने पर हम ये सारी बातें सोच सकते हैं। फिलहाल तुम थोड़ा मौन रह जाओ। इन शब्दों के साथ मंत्री धर्ममित्र ने दूर पर खड़े सेवकों को पुकारा और उन्हें आदेश दिया कि मंगलवर्मा को ऊपर लाकर उसके घावों पर पट्टी करें। मंगलवर्मा सोचने लगा कि अब जयशील को आधा राज्य के साथ राजकुमारी के भी प्राप्त होने की संभावना है। अब मुझे क्या करना होगा, मन ही मन गुनगुनाने लगा। मंत्री के द्वारा भेजे गए सेवकों ने आकर मंगलवर्मा को चहर दीवार के ऊपर उठाया। बाहर आने पर मंगलवर्मा ने राजमहल की ओर एक बार चिंतापूर्ण दृष्टि डालकर पूछा, सुनो, बाघ का वध करने वाला उस युवक को राजा ने कोई पुरस्कार दिया है या युवराज तथा युवरानी की खोज करने उसे भेज दिया है? सरकार, यह हम नहीं जानते। सभी लोग राजमहल में जा रहे थे, पर श्मशान के पहरेदार का पुत्र बाहर ही खड़ा था। बस हम यही जानते हैं, एक सेवक ने उत्तर दिया। इसी समय श्मशान के पहरेदार के पुत्र ने ऊंचे स्वर में कहा, महाराज, मृत होकर भी जीवित मेरे पिता को मारने वाले युवक से मुझे थोड़ा बहुत हर्जाना दिलवा दीजिए। यह पुकार सुनकर मंत्री धर्ममित्र ने मुड़कर देखा। राजा से परामर्श करके श्मशान के पहरेदार के पुत्र से कहा, अबे, तुम्हारे पिता के मरने पर चिंता न करो। महाराज ने तुम्हें नगर के समस्त श्मशानों के पर्यवेक्षण अधिकारी के पद पर नियुक्त किया है। इस वक्त तुम्हें जो तनख्वाह मिल रही है उससे सौ गुना ज़्यादा मिल मिला करेगी। अब तुम शोरगुल मत मचाओ। राजमहल के अंदर महाराज कनकाक्ष एक ऊंचे आसन पर बैठकर थोड़ी देर तक सोचता रहा। तब मंत्री से बोला, महामंत्री, अब हमारा कर्तव्य क्या है? युवराज तथा युवरानी की खोज करने के प्रयत्न में हमारे सभी अनुचर असफल हो गए हैं। अब इसका दायित्व साहसी तथा शक्तिशाली इस युवक को सौंप दिया जाए तो कैसे होगा? मंत्री ने जयशील की ओर मुड़कर कुछ कहना चाहा, तभी सिद्ध साधक ने आवेश में आकर कहा, महाराज, जयशील के साथ जाने की मुझे भी अनुमति दीजिए। जयशील ने अनिच्छापूर्वक सिर हिलाकर कहा, महाराज, आपसे मेरा एक निवेदन है। बताओ, तुम क्या कहना चाहते हो? राजा कनकाक्ष ने कहा, महाराज, मैं अपने देश को त्याग कर आजीविका के हेतु आपके यहाँ कोई नौकरी करने के ख्याल से आया हूँ। मुझे कोई नौकरी दे दो तो मैं सदा आपके प्रति कृतज्ञ रहूँगा। जयशील ने निवेदन किया। राजा कनकाक्ष ने मंत्री की ओर देखा। मंत्री ने जयशील से कहा, महाराजा ने तुम्हें नौकरी देकर अपने कार्यकर्ताओं में से एक बना लिया है। राजा के आदेश का पालन करना एक कार्यकर्ता का कर्तव्य हो जाता है। जयशील, महाराज तुम्हें युवराज तथा युवरानी को ढूंढ लाने का आदेश दे रही है। जयशील अपना मस्तक झुकाकर जवाब देने ही जा रहा था कि तभी एक सेवक मोतियों का एक हार तथा टूटी तलवार लेकर बोला, महाराज, ये चीज़ें उस पेड़ के पास एक बहेलियों को मिल गई है, जिस पेड़ के यहाँ से युवराज तथा युवरानी गायब हो गए हैं। बहेलिया बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ है। कहानी और है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।